हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Forward Margin और swap points को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, Forward Margin, Margin मतलब डिफरेंस की बात कर रहे हैं, राइट। तो डिफरेंस किसका है? फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट के बीच में जो डिफरेंस होता है उसी को हम कहते हैं Forward Margin या swap points कहते हैं। क्लियर है? फॉरवर्ड रेट जो दो तीन महीने के बाद का रेट जो दिया जाना है वो रेट, और स्पॉट रेट जो प्रिवेलिंग रेट है, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है वही क्या कहलाता है हमारा Forward Margin या स्वैप पॉइंट कहलाता है, राइट। और ये जो Forward Margin होता है, ये जो डिफरेंस होता है उसको हम बेसिस पॉइंट में मेजर करते हैं, जिसको हम कह देते हैं फॉरवर्ड points है या swap points है। मतलब कितने का डिफरेंस है, ये डिफरेंस कैसे दिया रहेगा आपको क्वेश्चन में, वो swap points करके दिया रहता है या फॉरवर्ड points करके दिया रहता है। क्लियर है? तो जब हमें फॉरवर्ड रेट निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, यही जो Forward Margin होता है ना उसको स्पॉट रेट में एडजस्ट कर देते हैं। मतलब या तो हम ऐड करेंगे या तो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। और जब हम स्पॉट रेट में ये ऐड या सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, फॉरवर्ड रेट मिल जाता है। It means कि स्पॉट रेट से फॉरवर्ड रेट तक पहुंचने के लिए हमको ये Margin हेल्प करती हैं। हमें फॉरवर्ड रेट नहीं पता पर स्पॉट points पता है, swap points पता है या फॉरवर्ड points पता है, तो हम इन्हीं को स्पॉट रेट में एडजस्ट कर देंगे, प्लस या माइनस करेंगे और फिर हमारा क्या निकल के आएगा, फॉरवर्ड रेट निकल के आता है। तो ये जो Forward Margin हमें मिलती है, मतलब ये जो डिफरेंस मिलता है, ये डिफरेंस हमारा प्रीमियम पे भी होता है या फिर वो डिस्काउंट पे भी होता है, राइट। मतलब इन दोनों फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट के बीच का डिफरेंस प्रीमियम या डिस्काउंट पे हो सकता है। हम ऐसे भी कहते हैं इसको नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है। It means what कि प्रीमियम या डिस्काउंट पे हो सकता है। अब हम ये समझते हैं कि प्रीमियम या डिस्काउंट क्या चीज़ है। मीन्स what कि Forward Margin एट प्रीमियम क्या होता है। अगर Forward Margin या दोनों का डिफरेंस प्रीमियम है तो इसका मतलब क्या निकला, तो हम कहते हैं कि currency is said to be premium if it is more expensive in the forward than in the spot. हम Forward Margin को प्रीमियम तभी कहेंगे जब फॉरवर्ड रेट जो निकल के आने वाला है वो फॉरवर्ड रेट आपका ज़्यादा है, है ना, वो एक्सपेंसिव है, ज़्यादा है compare to what, spot rate. Spot rate के कंपेयर में फॉरवर्ड रेट कैसा है, एक्सपेंसिव है या ज़्यादा है, तो हम उसको कहते हैं कि Forward Margin किस पे है, प्रीमियम पे है। डिफरेंस क्या है, प्रीमियम है। क्लियर है? तो एग्जाम्पल से इस चीज़ को समझिए कि जैसे रुपीज़ पर डॉलर स्पॉट रेट दिया गया है forty four point nine five और थ्री मंथ का जो फॉरवर्ड है वो forty five point two zero आया। मतलब Forward Margin को ऐड करने के बाद जो हमारा थ्री मंथ का फॉरवर्ड रेट आया वो क्या आया, forty five point two zero आया। तो हम क्या कहेंगे कि डॉलर किस पे है, प्रीमियम पे। क्यों? क्योंकि देखिए फॉरवर्ड रेट जो है आपका स्पॉट रेट से ज़्यादा है, तो जब फॉरवर्ड रेट स्पॉट रेट से ज़्यादा होगा तो हम क्या कहेंगे कि ये प्रीमियम पे है। तो ये मतलब डॉलर किस पे, कौन प्रीमियम पे है यहाँ पे, तो यहाँ पे डॉलर जो है वो प्रीमियम पे है, क्योंकि डॉलर एक्सपेंसिव हो गया ना। डॉलर को ख़रीदने के लिए, एक डॉलर को ख़रीदने के लिए पहले फोर्टी फोर रुपीज़ देने थे, forty four point nine five, और तीन महीने के बाद वही डॉलर ख़रीदने के लिए, एक डॉलर ख़रीदने के लिए आपको forty five point two zero देना होगा। तो डॉलर क्या हो गया, एक्सपेंसिव हो गया। या इस तरह से कह सकते हैं कि रुपीज़ की वैल्यू क्या हो गई और डिमिनिश हो गई, है ना। पहले फोर्टी फोर थी, अभी फोर्टी फाइव हो गई। तो रुपीज़ के सेंस में जब बोलेंगे तो कहेंगे रुपीज़ की वैल्यू डिमिनिश हो गई। वहीं डॉलर के सेंस में क्या कहते हैं कि डॉलर क्या हो गया, प्रीमियम पे हो गया। तो Forward Margin प्रीमियम का मतलब क्लियर हुआ। तो हम ये भी कह सकते हैं कि फॉरेन करेंसी क्या हो गई, कॉस्टली, कॉस्टलियर हो गई, ज़्यादा महँगी हो गई, किसमें, फॉरवर्ड रेट में compare to your spot rate. ठीक, तो जब हमारा डायरेक्ट कोटेशन होता है तो हम अगर इस तरह का प्रीमियम दिया होता है, मतलब ये जो डिफरेंस है वो प्रीमियम में दिया होता है, तो हम स्पॉट रेट में उसको क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, और फिर हमारा क्या आ जाता है, फॉरवर्ड रेट आ जाता है। सिंपल सी बात है, स्पॉट रेट है, फॉरवर्ड रेट ज़्यादा ही होना है, तो जो भी फॉरवर्ड पॉइंट्स हैं, जो डिफरेंस दिया गया है, जो Margin दी गई है, उसको हमको क्या कर देना होगा, स्पॉट रेट में ऐड कर देंगे, तभी तो फॉरवर्ड रेट क्या होगा, उससे ज़्यादा का आएगा, स्पॉट रेट से ज़्यादा का आएगा। क्लियर है? तो और ये जो हम ऐड करते हैं वो चाहे परचेज का होगा या सेल का ट्रांजैक्शन होगा, मतलब चाहे बिड रेट दिया हो चाहे आस्क रेट दिया हो, दोनों में से कोई भी रेट दिया होगा, दोनों में ही हम यहाँ ऐड करेंगे। क्लियर है? तो ये ऐड जो करना है वो दोनों के लिए करना है, परचेज या सेल ट्रांजैक्शन दोनों के लिए, बिड या आस्क रेट दोनों में करना होगा। बिड आस्क रेट क्या होता है वो हम लास्ट वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक, तो प्रीमियम का जो फॉर्मूला निकल के आता है वो कैसे होता है कि forward minus spot divide by spot multiply by twelve by N into hundred. तो इसमें एफ क्या होता है, फॉरवर्ड रेट हो जाता है, एस स्पॉट रेट हो जाता है आपका, और एन आपका टाइम पीरियड। जैसे तीन महीने का फॉरवर्ड है तो ट्वेल्व बाई थ्री हो जाएगा। क्लियर है, मंथ। और ये अगर डेज में होगा तो ट्वेल्व की जगह थ्री सिक्सटी डेज हो जाएँगे, और फिर नीचे आपका, अ, थर्टी डेज, फोर्टी फाइव डेज, जितने भी डेज होंगे वो डेज मेंशन हो जाएँगे। क्लियर है? तो मंथ में है तो ट्वेल्व बाई एन और डेज में है तो थ्री सिक्सटी बाई एन आपका हो जाएगा। इस तरह से हम फॉरवर्ड ये प्रीमियम कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं Forward Margin अगर डिस्काउंट पे है तो, तो यहाँ पे जस्ट अपोजिट हो जाएगा। Margin का मतलब, प्रीमियम का मतलब क्या हो गया था कि भाई आपका जो, अ, आपकी फॉरेन करेंसी है वो महँगी है, एक्सपेंसिव है, है ना। और डिस्काउंट का मतलब क्या हो जाएगा कि फॉरवर्ड रेट उस पर्टिकुलर करेंसी का क्या होगा, कम होगा compare to what, spot rate. तो currency is said to be at discount when it is quoting higher in the spot rate and cheaper in the forward rate. मतलब क्या कि स्पॉट रेट में ज़्यादा रेट दिख रहा है पर फॉरवर्ड रेट में वो रेट कम दिख रहा है। तो फॉरवर्ड के कंपेयर में स्पॉट रेट कैसा है, महँगा है, तो हम कहेंगे कि Forward Margin है डिस्काउंट में। आप फॉरवर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू सोचिए, फॉरवर्ड रेट कम तो डिस्काउंट पे, फॉरवर्ड रेट ज़्यादा स्पॉट रेट से तो प्रीमियम पे। क्लियर है? तो forward currency will be cheaper for forward delivery than for spot delivery. तो अगर हमको स्पॉट डिलीवरी करनी पड़ेगी तो हमें फॉरेन करेंसी महँगी पड़ेगी, लेकिन वही हमें फॉरवर्ड में करनी पड़ेगी तो फॉरवर्ड में वो हमें चीपर पड़ेगी, सस्ती पड़ेगी, क्योंकि फॉरवर्ड का रेट कैसा है, सस्ता है। तो ये मतलब हो जाता है। तो जब हम डायरेक्ट कोट की बात करते हैं तो वहाँ पर डिस्काउंट को क्या कर देते हैं, हम स्पॉट रेट में से डिडक्ट कर देते हैं। बट ऑब्वियस सी बात है कि स्पॉट रेट ज़्यादा होगा, फॉरवर्ड रेट कम होगा, तो जो भी हमारा डिफरेंस का पॉइंट है उसको फॉरवर्ड स्पॉट रेट में से डिडक्ट करना पड़ेगा, तब हम कहाँ पहुँच जाएँगे, फॉरवर्ड रेट में, क्योंकि फॉरवर्ड रेट कैसा होगा, हमेशा कम होगा, किससे, स्पॉट रेट से। अगर हम सेम एग्जाम्पल लेके चलते हैं तो रुपीस पर डॉलर स्पॉट की दिया है forty five point nine five और थ्री मंथ फॉरवर्ड कैसे दे दिया जाएगा? Forty four point two zero. तो अब यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है कि फॉरवर्ड रेट कैसा है? कम है और स्पॉट रेट कैसा है? महंगा है। तो अगर आज स्पॉट डिलीवरी करनी पड़े, आज करना पड़ेगा तो forty five point nine nine five पे करना पड़ेगा, वहीं तीन महीने बाद करना पड़ेगा तो forty four point two zero. तो फॉरेन करेंसी या डॉलर वहाँ पे क्या है? सस्ता है कंपेयर टू स्पॉट। तो हम कहते हैं Forward Margin किस पे है? डिस्काउंट पे है। वहीं डिस्काउंट का जब फॉर्मूले की बात करते हैं तो क्या हो जाता है? S minus F multiply by twelve by N, है ना, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। अब यहाँ पे भी हमारा वही F forward rate, spot rate और एंड टाइम पीरियड हो जाता है। क्लियर है? अब हम बात करते हैं ये जो डिफरेंस है ना, द बेसिस पॉइंट, उसको हम swap points कहते हैं या Margin points कहते हैं, वो कैसे होता है? तो देखिए हमें पता है कि हमें क्या करना होता है, ये जो swap points होते हैं, मतलब जो डिफरेंस का दिया रहता है, डिफरेंस को किस में मेज़र करते हैं? पॉइंट्स में मेज़र करते हैं। तो ये जो फॉरवर्ड रेट और स्वैप रेट के बीच का डिफरेंस है, ये जो पॉइंट है, ये जो Margin है, वो हमें क्या करना होता है, उसको हमें एडजस्ट करना होता है किसमें? स्पॉट रेट में। और हम फिर क्या पा जाते हैं? फॉरवर्ड रेट पा जाते हैं। ठीक, तो swap points को हम स्पॉट रेट में एडजस्ट करते हैं, हमें फॉरवर्ड रेट मिल जाता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि ये एडजस्ट होगा कैसे, मतलब कब हम इसे ऐड करेंगे, कब हम लेस करेंगे, तो उसका रूल क्या है। देखिए एक रूल तो बहुत सिंपल जो हमने अभी देखा कि अगर आपका ये swap points प्रीमियम पे है, ठीक, तो हम उसको सिंपली ऐड कर देंगे, क्योंकि इस प्रीमियम पे होने का क्या मतलब नहीं मिला निकला कि स्वैप रेट से ज़्यादा का हमारा फॉरवर्ड रेट होना है, तो स्वैप में हमें खाली वो प्रीमियम को ऐड कर देना होगा और हम कहाँ पहुँच, सॉरी, हमें स्पॉट रेट में इस swap points को ऐड कर देना पड़ेगा और हम कहाँ पहुँच जाएंगे, आपके प्रीमियम पे, मतलब फॉरवर्ड रेट पे पहुंच जाएंगे, वो हमारा ज़्यादा रहेगा। वहीं पे अगर डिस्काउंट होगा तो हम लेस कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे स्पॉट रेट ज़्यादा होगा, फॉरवर्ड रेट कम होगा, तो हमें क्या करना होगा, swap points को स्पॉट रेट में से डिडक्ट करके तब हम फॉरवर्ड रेट पे पहुँचेंगे। तो ये तो सिंपल है, प्रीमियम और डिस्काउंट ऐड या लेस होना, ये तो क्लियर है। लेकिन अगर हमें प्रीमियम और डिस्काउंट मेंशन ना हो और swap points हमको अलग तरीके से दिए गए हों, तो उस केस में कैसा होगा। अब देखिए यहाँ पे जो swap points दिए जाते हैं ना, वो कैसे दिए जाते हैं, लो या हाई करके, ठीक है। मतलब आपको बिड और आस्क का दो रेट दिया रहता है ना, कोड कैसे मिलता है, बिड और आस्क दोनों के साथ मिलता है। तो आपको जो स्वैप पॉइंट भी दिए जाएंगे वो दो दिए जाएंगे, लो और हाई। तो अगर पहला वाला कम दूसरा वाला ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अब ऐड का मतलब क्या, वो लो वाला अमाउंट जो है उसको हम ऐड करेंगे बिड में और हाई वाला अमाउंट भी ऐड करेंगे आस्क में, मतलब ऐड ही करना है आपको। और वहीं पे अगर हाई और लो, पहले ज़्यादा फिर कम का पॉइंट दिया है, तो हम इसको लेस करेंगे, बिड में भी लेस करेंगे और आस्क में भी लेस करेंगे। क्लियर है? इस बात को हम एक एग्जांपल से देख लेते हैं। बस ये याद रखिएगा, लो और हाई तो ऐड होगा और हाई और लो होगा तो हमारा लेस होगा। असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर इसी को कहते हैं। Is it clear? तो इसको हम एग्जाम्पल से समझेंगे और अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
तो मान लीजिए एक ये रूल हमें याद है ना, लो और हाई तो ऐड और हाई और लो तो लेस करना होता है। क्लियर है swap points को। तो मान लीजिए एक क्वेश्चन है जहाँ पे कह दे रहे हैं कि आपको ये जो डेटा दिया गया है उससे आपको फॉरवर्ड रेट कैलकुलेट करना है, ठीक। तो फॉरवर्ड रेट कैलकुलेट करना है तो मतलब हमें क्या दिया रहेगा, swap points दिए रहेंगे और स्पॉट रेट दिया रहेगा। स्वैप पॉइंट को स्पॉट रेट में एडजस्ट करेंगे और हम फॉरवर्ड रेट पा जाएंगे। तो क्वेश्चन में हमारा स्पॉट रेट दिया गया है। स्पॉट रेट कैसे दिया गया है, डॉलर पर स्टर्लिंग पाउंड कितना दिया गया, one point six one five zero oblique nine zero, ऐसे ही लिखा रहेगा, ठीक है। इसको, इसको इम्प्लाइड मतलब इसको कैसे लिखा जाता है, इसको कैसे रीड किया जाता है वो अभी हम आगे समझ लेते हैं, पर आपको कोट ऐसे करके मिलता है। फिर दिया रहेगा थ्री मंथ का स्वैप पॉइंट कितना है, मतलब अगर थ्री मंथ का फॉरवर्ड रेट निकालना होगा तो कैसे है, सेवेंटी एटी, ठीक। वहीं सिक्स मंथ का स्वैप पॉइंट कितना है, सेवेंटी सिक्सटी। अब दोनों के बीच का डिफरेंस देखिए, सेवेंटी एटी मतलब पहले कम फिर ज़्यादा, लो और हाई, सेवेंटी एटी लो और हाई। और दूसरा क्या है, सिक्स मंथ वाला क्या है, सेवेंटी सिक्सटी पर हाई फिर लो, ठीक। तो इस तरह से स्वैप पॉइंट दिए हैं, आप इसी तरह से इसको समझिएगा, ascending order descending order, clear है। तो पहले तो अब आपको फॉरवर्ड रेट निकालना है, तो पहले इसको पढ़ना सीखते हैं। स्पॉट कैसे दिया है, डॉलर और पर स्टर्लिंग पाउंड one point six one five zero oblique nine zero. इसको इंटरप्रेट कैसे करना है, तो इंटरप्रेट करेंगे one point six one five zero oblique one point six one nine zero. ये जो नाइन ज़ीरो है वो लास्ट की टू डिजिट होती है, क्लियर है। तो one point six one five zero और one point six one nine zero. अगर वहीं पे पता है आपको, अगर नाइन ज़ीरो की जगह टू ज़ीरो दे देता तो आप क्या करते अभी one point six one five zero के बाद one point six one two zero नहीं करते, क्योंकि हमेशा आस्क रेट ज़्यादा ही होता है ना। तो one point six one five zero के बाद अगर वहाँ पे नाइन ज़ीरो की जगह टू ज़ीरो होता तो हमारा रेट कैसे बन जाता, one point six two two zero बन जाता, क्लियर है, हमारा आगे बढ़ जाता वो, ठीक। तो इस हिसाब से इसका इंटरप्रिटेशन होता है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन की। हमारा थ्री मंथ का स्वैप पॉइंट कितना दिया है, seventy eighty, that is what, low और हाई। तो लो और हाई को हमें क्या करना होता है, ऐड करना होता है, मतलब सेवेंटी को बिड में ऐड करो, एटी को भी आस्क में ऐड करो, क्लियर है। तो हमारा कैसे हो जाएगा, निकलेगा कैसे, डॉलर ऑब्लिक आपका स्टर्लिंग पाउंड कैसे होगा, one point six one five zero plus, अब ये जो सेवेंटी दिया है ना, तो सेवेंटी क्या लास्ट की टू डिजिट होगा, तो आपको पॉइंट के बाद फोर डेसिमल में दिया है ना, तो आपको सेवेंटी दिया है, तो सेवेंटी आपको क्या करना होगा, इस फोर डेसिमल में लास्ट के टू डिजिट देना होगा। अगर आपका क्वेश्चन जो one point six one five zero है ये फोर डेसिमल में नहीं टू डेसिमल में होगा, तो आपको ये जो सेवेंटी एटी पॉइंट्स भी होंगे वो भी लास्ट के टू डेसिमल मानने पड़ेंगे, क्लियर है। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका रेट फोर डेसिमल में है या टू डेसिमल में है। अगर फोर डेसिमल में है तो आपको ये जो पॉइंट्स है वो लास्ट के टू डिजिट में रखने पड़ेंगे। अगर टू डेसिमल में है तो ये टू लास्ट के टू जो, जो आपके टू होंगे वही वो आपका पॉइंट्स बन जाएगा, क्लियर है। तो अब जैसे यहाँ पे one point six one five zero है प्लस सेवेंटी है ना, तो सेवेंटी लास्ट के टू डिजिट में जाएगी, तो zero point zero zero seven ज़ीरो। क्लियर है, यही लिखना आना चाहिए प्लस। ठीक, इसी तरह one point six one nine zero था तो उसमें भी हमारा क्या हो जाएगा, एटी प्लस हो जाएगा, तो plus zero point double zero eight zero, ये हमारा swap points था। हम swap points को ऐड कर दिए तो हमारा रेट क्या निकल के आ गया, one point six two two zero oblique one point six two seven zero. तो one point six two two zero हमारा बिड रेट हो गया, one point six two seven zero मेरा आस्क रेट हो गया। परचेज करना होगा, बैंक बाय करेगी किस रेट पे, one point six two two zero पे, और बैंक सेल करेगी फॉरेन करेंसीज को किस रेट पे, one point six two seven zero पे। Is it clear? इस तरह से हमारा स्वैप पॉइंट निकलता है। इसी तरह हम देख लेते हैं सिक्स मंथ का स्वैप पॉइंट सेवेंटी सिक्सटी। अब ये क्या है, लो सॉरी हाई टू लो है। अब हाई टू लो क्या होता है, लेस होता है। ठीक, तो हमारा सेम पहले हम इंटरप्रिटेशन कर लिए। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस कर देंगे दोनों में, आस्क में भी और बिड में भी, दोनों जगह माइनस हो जाएगा। ठीक है, बिड और आस्क दोनों में माइनस हो जाएगा। हमारा रेट कैसे निकल के आएगा, one point six zero eight zero oblique one point six one three zero. Is it clear? याद रखिएगा बिड रेट कम होता है, आस्क रेट ज़्यादा होता है। ठीक, अगर आप कैलकुलेट कर रहे हैं तो हमेशा याद रखिएगा, तो जैसे one point six zero eight zero है और one point six one three zero है, तो सिक्स ज़ीरो एट ज़ीरो क्या है, बिड रेट है, और सिक्स वन थ्री ज़ीरो क्या है, आस्क रेट है। देखिए वो हमेशा ज़्यादा ही है, कोई भी हो, स्वैप पॉइंट कैसा भी दिया हो, लो हाई हाई लो कुछ भी दिया हो, लेकिन जो आपका रिजल्ट आता है ना वो ऐसे ही आता है, बिड रेट से ज़्यादा ही आपका आस्क रेट आता है। क्लियर है? अब हम बात करेंगे किसकी, फैक्टर्स डिटरमाइनिंग Forward Margin. वो कौन से फैक्टर्स हैं जो ये swap points को या, ये जो स्वैप Margin है या Forward Margin है इसको डिटरमाइन करते हैं, उसको फिक्स करते हैं। तो सबसे पहला हमारा फैक्टर बनता है इंटरेस्ट रेट। ठीक, इंटरेस्ट रेट के बेसिस पे ही हमारा Forward Margin डिटरमाइन होता है कि भाई वो प्रीमियम पे जाएगा, डिस्काउंट पे जाएगा, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो उस पर कौन डिपेंड कर रहा है, हमारा इंटरेस्ट रेट डिपेंड कर, तो इंटरेस्ट रेट पे ही डिपेंड करता है। कैसे? तो बोला क्या जाता है कि अगर जो फॉरेन सेंटर है वहाँ पे इंटरेस्ट रेट कैसा है, ज़्यादा है कंपेयर टू what, आपके होम सेंटर से, तो हमारा Forward Margin कैसा जाएगा, डिस्काउंट पे जाएगा। ठीक, मतलब अगर फॉरेन सेंटर पे इंटरेस्ट रेट ज़्यादा मिल रहा है तो Forward Margin कैसा है, डिस्काउंट पे है। वहीं पे अगर फॉरेन सेंटर पे इंटरेस्ट रेट कम मिलेगा तो Forward Margin कैसा जाएगा, प्रीमियम पे जाएगा। अब ये मतलब क्या निकला, अगर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है तो डिस्काउंट पे कैसे, क्योंकि आप इस सेंस में इसको समझेंगे कि ये लोग क्या करते हैं, अगर इंटरेस्ट ज़्यादा कमा रहे हैं तो कस्टमर से ज़्यादा क्यों लें, तो उनको डिस्काउंट पे ऑफर कर देते हैं, क्योंकि हम इंटरेस्ट तो पा ही जा रहे हैं, हम कमा तो ले ही ले रहे हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से इसको समझिएगा कि अगर इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है तो कस्टमर से ज़्यादा नहीं लेंगे तो उसको डिस्काउंट पे दे देंगे। क्लियर है? तो अगर फॉरवर्ड सेंटर पे हमें इंटरेस्ट रेट ज़्यादा मिलेगा तो Margin हमारा डिस्काउंट पे रहेगा। अब इसका इंटरप्रिटेशन समझिएगा, जैसे ही बैंक इंटर करती है किसी फॉरवर्ड सेल कॉन्ट्रैक्ट में किसी कस्टमर के साथ कि भाई तीन महीने के बाद सेल करना है या आपको ये करेंसी चाहिए होगी, तो क्या करती है बैंक उसकी अरेंजमेंट कर लेती है, उस फॉरेन करेंसीज को डिलीवरी करनी है तीन महीने के बाद, या जितने भी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट आपने जितने मंथ के लिए भी किया है उस मंथ के बाद आपको उसको डिलीवरी करनी है, तो वो क्या करती है अभी से उस फॉरेन करेंसी को अरेंज कर लेती है। ठीक है, अब अरेंज करने के बाद उस फंड को क्या करती है, फॉरेन सेंटर में डिपॉजिट करके रख देती है। अब अगर इस फॉरेन सेंटर से उन्हें ज़्यादा रेट का इंटरेस्ट मिल रहा होता है तो वो क्या करती है, गेन कमा रही है भाई, वो फॉरेन फॉरेन करेंसी उनको देनी है, फॉरवर्ड रेट डिसाइडेड है। अब लेकिन वो पहले से खरीद करके अरेंज करके रखने से वो इंटरेस्ट कमा रही है। अगर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होता है तो उसको ज़्यादा गेन मिल रहा है, अगर ज़्यादा गेन मिलता है तो कस्टमर्स को क्या करती है, फॉरवर्ड रेट कैसे करती है, डिस्काउंट पे, मतलब वो Margin डिस्काउंट पे ऑफर कर देती है, तो फॉरवर्ड रेट कम पे ऑफर करती है, क्योंकि इधर वो गेन कमा ले रही है, इंटरेस्ट से फ़ायदा कमा ले रही है, तो फॉरवर्ड रेट कैसे कर देती है, डिस्काउंट पे कर देती है। क्लियर है। वहीं पर अगर उनको वहाँ पर इंटरेस्ट रेट कम मिल रहा होता है तो वो लॉस बियर करती हैं, तो इस केस में वो कस्टमर से कमाना चाहेंगी तो फॉरवर्ड रेट किस पे कर देंगी, प्रीमियम पे कर देंगी। तो इंटरेस्ट रेट के बेसिस पे आपका Forward Margin प्रीमियम होगा या डिस्काउंट होगा डिसाइड करता है। अगर इंटरेस्ट रेट फॉरेन सेंटर में ज़्यादा है तो Margin डिस्काउंट पे जाएगा, इंटरेस्ट रेट कम पा रही है इसका मतलब लॉस कमा रही हैं, तो वो फॉरवर्ड रेट को प्रीमियम पे इशू करके प्रॉफिट कमाएंगी कस्टमर से। Is it clear? Next हमारा क्या जाता है, डिमांड एंड सप्लाई। तो डिमांड एंड सप्लाई का क्या मतलब हो गया कि अगर हमारा फॉरेन करेंसी का फॉरेन करेंसी एक्सचेंज मार्केट में उसकी सप्लाई क्या है, सब डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, तो डिमांड ज़्यादा होगी सप्लाई कम होगी तो बट ऑब्वियस सी बात है वो प्रीमियम पे जाएगा। वहीं पे अगर सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है तो वो किस पे जाएगा, डिस्काउंट। वो तो नॉर्मल रूल है डिमांड एंड सप्लाई का, जो चीज़ कम होती है स्केर्स होती है और लोग मांगने वाले ज़्यादा हो तो उसको हम हमेशा महंगे पे बेचते हैं, तो वो डिमांड अगर ज़्यादा है सप्लाई कम तो वो हमेशा प्रीमियम पे रहेगा, ठीक। और उसके बाद नेक्स्ट हमारा फैक्टर आता है स्पेकुलेशन अबाउट स्पॉट रेट। इसकी वजह से भी आपका Forward Margin डिसाइड होता है कि वो प्रीमियम पे रहेगा या डिस्काउंट पे रहेगा, पॉजिटिव रहेगा या नेगेटिव रहेगा। तो वहाँ पे कैसे, तो देखिए स्पॉट रेट क्या होता है वो हमारा बेसिस होता है फॉरवर्ड रेट के लिए, क्योंकि हम सारी swap points जो होते हैं उनको किस में एडजस्ट करते हैं, स्पॉट रेट में ही एडजस्ट करते हैं। तो अगर स्पॉट रेट के साथ स्पेकुलेशन होगा तो फॉरवर्ड रेट भी उस हिसाब से स्पेकुलेट हो जाती है। कैसे, अगर जो एक्सचेंज डीलर्स होते हैं ये मानते हैं कि स्पॉट रेट क्या कर रहा है आपका, मतलब अगर फ्यूचर में फॉरवर्ड क्या होने वाली है, स्पॉट रेट फ्यूचर में बढ़ने वाला है या स्पॉट रेट अभी महंगा जा रहा है, तो वो क्या करेंगे, फॉरवर्ड प्रीमियम भी या swap points भी जो है वो क्या करेंगे, प्रीमियम पे देंगे, मतलब आपका फॉरवर्ड रेट प्रीमियम पे निकल के आएगा। कहने का मतलब उन्हें अगर लग रहा है, उन्हें एक्सपेक्टेड है कि वो उनकी फॉरवर्ड रेट सॉरी जो स्पॉट रेट है वो प्रीमियम पे है, स्पॉट रेट आपका ज़्यादा है, तो ऐसे सिचुएशन में वो आपका फॉरवर्ड रेट भी ज़्यादा रखेंगे, तो वो प्रीमियम पे कोट करेंगे, स्वैप Margin आपकी प्रीमियम पे जाएगी। क्लियर है। वहीं पर अगर उनको लगता है कि स्पॉट रेट डैप्रिशिएट है, वो ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो वो फॉरवर्ड रेट को भी क्या करेंगे, डिस्काउंट पे कोट कर देते हैं। क्लियर है। और उसके बाद हमारा एक लास्ट पॉइंट आता है, वो हमारा क्या हो गया, एक्सचेंज रेगुलेशन। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि जितना भी हमारा पूरा ये चीज़ें होंगी उसमें कहीं ना कहीं जो जो गवर्नमेंट एजेंसीज़ हैं उनका पूरी तरीके से कंट्रोल होता है, ठीक है। तो वो उसके हिसाब से भी कहीं ना कहीं Forward Margin इन्फ्लुएंस होता है। वो फॉरवर्ड डीलिंग्स जितनी भी होती हैं उसके लिए सम कंडीशन कंडीशंस अप्लाई कर देती हैं।
जिनकी वजह से ये आपका Forward Margin क्या होता है, इन्फ्लुएंस हो जाता है। तो एक्सचेंज की रेगुलेशंस भी उनके अकॉर्डिंग्स कुछ रेस्ट्रिक्शंस, चीज़ें जो इम्पोज कर दी जाती हैं उसकी वजह से भी Forward Margin पे इम्पैक्ट पड़ता है और वो प्रीमियम या डिस्काउंट पे आपकी आ जाती है। तो ये वो फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से आपके Forward Margin जो है वो प्रीमियम या डिस्काउंट्स पे रहती है, ठीक है। तो ये चार मेन फैक्टर्स थे आपके। चार मेन फैक्टर्स क्या हो गया आपके, इंटरेस्ट रेट हो गया आपका, डिमांड सप्लाई हो गया, स्पेकुलेशन स्पॉट रेट हो गया और एक्सचेंज रेगुलेशंस हो गया। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.